हेलो एवरिवन मेरा नाम है शीश और आजम बात करने वाले अल न्यू ग्रेंड आइटे नियॉस 2020 के बारे में अभी आप ये नियॉस का स्पोर्स टर्बो वेंट देख रहे हैं टोटल चार वेंट में आती है स्पोर्स और अगर इसके एक्सवरूम की बात करें तो यह पांच लाग बारा जार से स्टार्ट होता है और इसका जो टॉपेंड वेंट है आट लग पैंदी जार तक जाता है और इस ही जो अभी आप टर्बो वेंट देख रहे हैं इसकी एक्सवरूम प्राइस जो है साथ ल 171NM का टॉक है बीस का माइलेज मिल जाता है आपको टर्बो पेट्रोल इंजन तो काफी बहतरीन अपने सेग्मेंट की कार है विकाओ इस यह जिन फीचर के साथ आती है इस प्राइस रेंज में तो काफी कंपर टेबल ही बिला देती है इंसान को और ऐसी कुछ आपको फिल डियाँ नी-जाता है बडा सा लोगी मिलता आपको और फ्रंट प्रॉफाइल जो है नीचे ग्रिल ऐसी कुछ मिल जाती है आपको फ्रंट से कुछ ऐसी दिखती है ग्रेंड डियार्फ इन उस कि आपको बूमरंग डिजाइन में DRS मिल जाते हैं जो की लुक्स को काफी है प आपको फॉगलम दिये हैं प्रोजक्टर यहां पर आपको क्रोम फिनिस में मिल जाती है जो लुक्स को और भी बहतरी बना देती है तो काफी बढ़िया फ्रेंट प्रोफाइल है ग्रेंड आइटेन निया उसका तीन सालों और एक लाग किलोमेटर तक की वारंटी मिल जाती है यहां पर आपको पंदरा इंच के डामन के टालाइवेंस मिल जाते हैं अगर रियर प्रोफाइल की बात करें तो ऐसा कुछ आपको रियर प्रोफाइल मिल जाता है ग्रेंट आइटेन निया उस में पीछे ज़बी काफी बहतरी लगती यह गाड़ी और लुक्स भी बहतरी ह इसकी टोटल लेंथ है और high के बात करें तो 1.5 मिटर मिल जाती है ऐसे कुछ आपको टेल लेंपस मिल जाते हैं ग्रेंट उन्यास में पर पर आपको sports की बैजिंग मिल जाती है उपर आपको यहां पर defogger मिल जाता है और यहां पर आपको high mount stop light दी हुई है और उपर आपको shark fin antenna मिल जाता है roof rails मिल जाती है नियॉस में आप यहां सी पिलर भी जो है black में दिया हुआ है यहां पर grand item नियॉस की बैजिंग दी हुई है undai का आपको logo मिल जाता है नियॉस की बैजिंग यहां पर आपको camera की placement मिल जाती है ज़र आपको reflector मिल जाते है reverse parking sensor भी आपको दो दिये हुए पीछे आपको field मिल जाता है पीछे से काफी बहतरी लगती है और गाड़ी की विर्थ की बात करें तो 1.6 मिटर मिल जाती है बोट कोल के देखते हैं इसमें आपको 260 लीटर का boot space मिल जाता है जो की काफी बढ़े साइज में है उपर आपको यह पार्शा ट्रे भी मिल जाती है इसको आप हटा भी सकते हैं जिससे space और बढ़ जाएगा इचे आपको ऐसा कुछ इस पेर विल मिल जाता है थोड़ा अंदेरा होने को जैसे नहीं दिख रहा है चली बूट को करते हैं बंद और चलते हैं रियर वाली seats पे तो रियर डोर इसा कुछ मिल जाता है फुली ब्लैक फिनिस में आपको डूल टोन कलर बागर नहीं मिलेगा आप ऐसे कुछ आपको डोर ओपनर्स मिल जाते हैं यहां पे पाउर विंडो की कंट्रोल दिये हुए नीचे speaker and bottle loader की placement मिल जाती है आपको ऐसा कुछ रियर कंपार्टमेंट पू बहुत अच्छा भी नहीं तो बहुत खराब ही नहीं कहेंगी आप रियर एस इवेंट में जाते हैं कुछ ऐसा इंटियर दिखता है पीछे से पर आपको लाइट्स मिल जाती है रिदिदी लाइट्स लो लाइट के वज़े से थोड़ा सा आपको इंटियर दिखने रहा आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है कमफर्ट के मामले में अगर आगे के डॉर्स में आपको आपको कोई भी कीले सेंट्री वगरा नहीं मिलती है और फुली ब्लैक निसमें आपको आगे का डॉर भी मिल जाता है यहां पर आपको डॉर एंडर्स मिल जाते हैं इधर पावर विंडो के और वार्वियम के सारे कंट्रोल से यहां पर दिये हो हैं लॉक अनलॉक के बटन दिये हो हैं नीचे स्पीकर एंड बॉटल होडर की प्लेस्मेंट दी हुई है ऐसी कुछ फैब्री स्पीट मिलती हैं यहां पर आपको टरबॉ इसका वैरिएंट इसलिए आपको रेड टेपिंग मिलेगी इसमें इसे आपको फुलर्डड ओपनर मिल जाता है मैनुनल स्फीट्स है यह आपको एसी बेंस में भी आपको रेड फिनिश मिलेगी जिसको टर इंटियर भी काफी बहतरीन है अब इस टेरिंग की ग्रिप भी काफी अच्छी है ऐसा कुछ आपको इंस्ट्रुमेंट क्लेश्टर में जाता है जो कि हाफ एनलॉग है और हाफ डिश्टल है आपको एनलॉग जो है टाकोमेटर मिल जादा इस पुड़र मिटर आपको डिश्टल लता है और मिल जाती जिसमें शवरे इंफोर्मेस्जन मिल जाती है आपको अपर इंफोटेंबेंट के सारे कंट्रोस ने अपर दीए हुए उंड़ाई की ब्रेंडिंग मिल जाती बीच में और यहां पर वाइपर और हेड़ाइट के कंट्रोल से यहां पर दिये हुआ आपको तो अंदर से काफी अच्छे लगती है यहां पर आपको एट इंच का टच इंफोटेन्मेंट सिस्टम मिल जाता है जो कि एंडॉइड आट इंफोटेन्मेंट इस प्रत का यहां पर आपको एक एसी वैंटिस के कंट्रोल मिल जाते हैं घ्रियांट में और नीचे आपको इसाओर ऐलो चाईएग मिल जाता है अजिव यहां अप को नीचे कॉप होलडर अESय चुछ यहां कि ऐसा कुछ ग्लब बॉक्स दिया हुआ है नियॉस में और काफी बढ़िया इंटियर और काफी बढ़िया डिजाइन आपको डैश्बॉट में मिलेगा विजिबिलिटी भी ठीक ठाक है उपर आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है यहां पर माइक की प्लेसमें मिल जाती है इध इंटर लॉकिंग, पावर दो लॉक्स, चायल सेफ्टी लॉक्स, सीट बेल्ड वार्निंग, इंजन अमेबलाइजर, क्रैस सेंसर, स्पीड सेंसिंग, आटो लॉक्स, स्पीड अलर्ट, एमर्जनसी, स्टॉप सिंगनल, एंटिथर डिवाइस और दो एयरवेग मिलते हैं आ अनि हुंड़े कास, विजिट इस सोरूम, तो कैसे लगी आपको ग्रेंड आइटे नियॉस, कमेंट करके जरूब बताएक, और अगर आपका कोई कोशन नहीं हो तो आप कमेंट करके पूस सकते हैं, और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, तो लाइक कर सब्सक्राइब कर दिए, क्योंकि आपके लिए कार्ट से लेटेड वीडियो में लाता रहता हूं, तो वीडियो देखने के आपका धन्यवाद, तब तक के लिए थैंक्यू सो मच